Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 4 मई 2023 के CurrentAffairs के साथ। CurrentAffairs का पीडीएफ Static GK के साथ आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन से डाउनलोड कर सकते हैं। जब भी आप एग्जाम इंजन एप्लीकेशन को डाउनलोड करें तो 5 स्टार रेटिंग देना ना भूलिए। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन डेली आपको प्रीमियम फ्री स्टडी मटेरियल तो देता ही है, इतना ही नहीं जो भी कोर्सेज हैं वो भी आपको सबसे कम दाम पर यहाँ पर मिलते हैं, इसलिए 5 स्टार रेटिंग इस एप्लीकेशन के लिए बनती है। पहले बात कर लेते हैं कल के क्वेश्चन की। कल शाम को मैंने 3 तारीख के आपको CurrentAffairs दिए थे और आपसे पूछा था उस टाइम पे एक क्वेश्चन कि जो चटगांव आर्मरी रेड थी, जब ये हुई थी तो उस टाइम पे भारत का वायसराय कौन था। तो चटगांव आर्मरी रेड जो हुई थी ये 1930 में हुई थी। दरअसल इसका मेन सिनेरियो ये था कि चटगांव में ब्रिटिश आर्मी का जो एम्यूनेशन है, जो शस्त्र वगैरह हैं, वो रखे होते थे वहां के गोडाउन में। तो वहां पर भारतीय क्रांतिकारियों के द्वारा छापा मारा गया था। तो ये जो आर्मरी रेड है इसके बारे में पूछा जाता है कि इसको लीड किसने किया था, तो इनका नाम था सूर्य सेन। ये भारतीय क्रांतिकारी सूर्य सेन थे जिन्होंने कई लोगों की मदद से यहाँ पर छापा मारा था। और जब 1930 की बात हो रही है तो इसका मतलब इस टाइम पर इरविन भारत का वायसराय था, क्योंकि आपको याद होगा 1931 में गांधी इरविन पैक्ट भी हुआ था। और सूर्य सेन को उसके बाद गिरफ्तार कर लिया गया, ट्रायल चला, 1934 में इनको फांसी की सजा सुनाई गई। अब शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs। अभी हाल ही में साइंस 20 एंगेजमेंट ग्रुप की मीटिंग यूनिवर्सल होलिस्टिक हेल्थ का शुभारंभ कौन से स्टेट या यूटी में किया गया? इसका शुभारंभ लक्षद्वीप में किया गया। और ये जो साइंस 20 की जो मीटिंग है ये भी जी ट्वेंटी के अंतर्गत ही आयोजित करी गई है। और इसका मेन एजेंडा ये है कि जी ट्वेंटी के जो नेशन है वो साइंस के रिसर्च एंड डेवलपमेंट में एक दूसरे को बढ़ावा देंगे। जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में करी गई थी और इस साल भारत ही इसकी अध्यक्षता कर रहा है। तो जितनी भी मीटिंग है वो सब भारत के डिफरेंट डिफरेंट सिटीज में आयोजित करी जा रही है। अगले साल 2024 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ब्राजील करेगा, ये चीज ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में सीजीटीएमएसई स्कीम मुंबई में किसके द्वारा लॉन्च करी गई? इस योजना का शुभारंभ मुंबई में नारायण राणे के द्वारा किया गया। अब इसका मेन उद्देश्य क्या है, इस योजना का मेन मतलब क्या है, पहले तो समझिए इसका फुल फॉर्म क्या है सीजीटीएमएसई का। इसका फुल फॉर्म है credit guarantee fund trust for micro and small enterprises. तो क्योंकि नारायण राणे एमएसएमई मिनिस्टर हैं तो इस वजह से इन्होंने इस योजना को लॉन्च किया है। इसका मेन उद्देश्य यह है कि जो भारत सरकार का यूनियन बजट है उसमें 9000 करोड़ की धनराशि अलग से आवंटित करी गई है भारत के एमएसएमईज को सपोर्ट करने के लिए। जो छोटे और लघु उद्योग करने वाले लोग हैं उनके वेलफेयर के लिए इस पैसे को काम में लाया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में फैसला लिया गया कि राजस्थान के अंदर कितने नए वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन रिजर्व स्थापित किए जाएँगे। तो राजस्थान को तीन नए वन्य जीव संरक्षण रिजर्व मिलेंगे। कितने? तीन नए। अब समझिए तीन कौन कौन से होंगे या कौन कौन सी जगह पर होंगे। एक तो नया वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन रिजर्व बनेगा जिसका नाम होगा हामिरगढ़। क्या नाम होगा? यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हामिरगढ़। ये कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? ये राजस्थान के भीलवाड़ा में स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा दूसरा जो है इसका नाम है Sorsan, Sorsan wild life conservation. इसकी स्थापना बारान में करी जाएगी। और जो तीसरा होगा इसका नाम होगा किचान, खिचान, ठीक है, खिचान वाइल्ड लाइफ। तो ये स्थापित किया जाएगा जोधपुर में। तो ये टोटल तीन वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि राजस्थान को मिलेंगे और अगले दो से तीन साल के अंदर इनको पूरे तरीके से स्थापित किए जाने का लक्ष्य है। राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है, यहाँ पे गवर्नर हैं कलराज मिश्र। राजस्थान के फोक डांस कई बार आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि यहाँ का घूमर नाच बहुत फेमस है। घूमर के अलावा यहाँ पर गणगौर भी चलता है, झूलन लीला भी यहाँ पर चलती है, एक यहाँ पर कलबेलिया नाच चलता है, चक्री नाच चलता है। ये सारे यहाँ के इंपॉर्टेंट फोक डांस हैं। ये कौन सी कंपनी है जिसने अभी हाल ही में एक ज्वाइंट वेंचर एग्रीमेंट साइन किया है nuclear power corporation of India limited के साथ, और इस कंपनी के साथ मिलकर ये देश में न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स की स्थापना करेंगे। तो ये है एनटीपीसी। एनटीपीसी ने एनपीसीआईएल के साथ मिलकर फैसला लिया है कि यह भारत में नए न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन की स्थापना करेंगे और इसके अंतर्गत इनके हैवी वाटर रिएक्टर प्रोजेक्ट्स भी हैं। फिलहाल जो दो हैवी वाटर रिएक्टर प्रोजेक्ट्स हैं, एक का नाम है चुटका वाटर प्रोजेक्ट, चुटका, ये भी एमपी में स्थापित किया जाएगा, और दूसरा है बांसवाड़ा, बांसवाड़ा राजस्थान में स्थापित किया जाएगा। जो चुटका है ये 1400 मेगावाट बिजली का उत्पादन करेगा और जो बांसवाड़ा है ये 2800 मेगावाट बिजली का उत्पादन करेगा। और एनटीपीसी जो है इसकी स्थापना कब करी गई थी? 1975 में, 1975। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके चेयरपर्सन है गुरदीप सिंह, गुरदीप सिंह। और जो एनपीसीआईएल है इसकी स्थापना कब करी गई? 1987 में स्थापित करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके चेयरपर्सन है बीसी पाठक। क्या नाम है? बीसी पाठक। पूरा नाम है भुवन चंद्र पाठक। डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अभी हाल ही में कौन से देश को भारत सरकार की तरफ से एक पेट्रोल वेसल और लैंडिंग क्राफ्ट जो है ये गिफ्ट स्वरूप दिया है? तो जो राजनाथ सिंह है ये मालदीव्स की ऑफिशियल विजिट पर है, तीन दिवसीय, एक से लेकर तीन मई तक ये ऑफिशियल विजिट पर थे और कल के दिन जब इसका समापन हुआ तो इन्होंने भारत सरकार की तरफ से एक पेट्रोल वेसल जो कि फास्ट स्पीड से दौड़ सकता है।
और साथ में एक लैंडिंग क्राफ्ट इन्होंने मालदीव्स की सरकार को गिफ्ट स्वरूप दिया है। ये गिफ्ट दरअसल कुछ और नहीं, इंटरनेशनल रिलेशंस को बिल्डअप करने का एक तरीका होता है। डिप्लोमेटिक रिलेशन इससे और बेहतर होते हैं। और क्योंकि अगर जियोग्राफिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भारत और मालदीव्स की लोकेशन कुछ इस तरीके से है। हमारे दक्षिण में हिंद महासागर में एक आइलैंड कंट्री है जिसको मालदीव्स के नाम से जाना जाता है। हमारे स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से मालदीव्स के रिलेशन हमारे साथ हमेशा अच्छे होने चाहिए, जिसका सीधा-सीधा फायदा हमें इंडियन ओशन पर हमेशा के लिए मिलता रहेगा। मालदीव्स में इस टाइम पर राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली। मालदीव्स की कैपिटल है माले और यहाँ पर करेंसी चलती है रुफिया। क्या बोलते हैं? रुफिया। इसको रुपया नहीं बोलते हैं, रुफिया बोलते हैं। ईरान की कैपिटल है तेहरान, बांग्लादेश की ढाका, मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस। आरबीआई के हिसाब से ये कौन सा राज्य है जो कि लगातार तीन साल से इस बार भी ऐसा राज्य रहा जिसने बाजार से सबसे ज्यादा लोन अवेल किया है? मतलब कहने का सबसे ज्यादा ऋण लेने वाला राज्य ये कौन सा है? तो ये है तमिलनाडु। और तमिलनाडु पिछले तीन साल से लगातार लोन लेने के मामले पे नंबर वन पे है। तमिलनाडु सरकार के ऊपर इस टाइम पे कर्ज है अड़सठ हजार करोड़ का। कितना? सिक्सटी एट थाउजेंड सीआर का। इसको मैं क्लियरली लिख देता हूँ, सिक्सटी एट थाउजेंड सीआर का लोन है। तो नंबर वन पे तो तमिलनाडु है। दूसरे नंबर पे लोन के मामले में आंध्र प्रदेश सरकार है। आंध्र प्रदेश सरकार के ऊपर इस टाइम पे इक्यावन हजार आठ सौ साठ करोड़ का लोन है। और तीसरे नंबर पे महाराष्ट्र सरकार है, इनके ऊपर पचास हजार करोड़ का लोन है। तो ये टॉप थ्री स्टेट है भारत के जिनके ऊपर सबसे ज्यादा कर्ज है इस समय पे। आरबीआई के ये रिपोर्ट है। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। ये पच्चीसवें गवर्नर हैं आरबीआई के। स्थापना 1935 में करी गई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और हेडक्वार्टर है आरबीआई का मुंबई। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी पहली ऐसी जनरल इंश्योरेंस कंपनी बन गई है जिसने फैसला लिया है कि ये आरबीआई की central bank digital currency e rupee को एक्सेप्ट करेंगे प्रीमियम एज है? तो ये है Reliance general insurance. Reliance general insurance ने फैसला लिया है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की central bank digital currency e rupee को ये एक्सेप्ट करेंगे और ऐसा करने वाली ये पहली जनरल इंश्योरेंस कंपनी बन गई है। और आरजीआई की स्थापना साल 2000 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इस टाइम पे इसके सीईओ हैं राकेश जैन। क्या नाम है? राकेश जैन। अभी हाल ही में भारत सरकार के जीएसटी डिपार्टमेंट की तरफ से जो रिकॉर्ड जारी किए गए हैं उससे पता लगा है कि अप्रैल 2023 में जीएसटी कलेक्शन कितना रहा। तो भारत सरकार ने पूरे देश भर से जीएसटी वसूला है एक दशमलव आठ सात लाख करोड़। जीएसटी भारत में पहली बार एक जुलाई 2017 में लागू किया गया था। जीएसटी में मुख्यतः पांच स्लेब हैं, जीरो परसेंट स्लेब, उसके बाद आती है पांच परसेंट स्लेब, उसके बाद बारह परसेंट की स्लेब होती है, फिर अठारह परसेंट स्लेब और फिर आखिरी में हाईएस्ट स्लेब जिसको अट्ठाईस परसेंट बोलते हैं। अट्ठाईस परसेंट लग्जरी स्लेब होती है।
जीरो परसेंट स्लैब में जितने भी खुले पदार्थ होते हैं वो सब आते हैं, जैसे कि आप सब्जी लेने जाते हो और खुले अगर आप अंडे लेने जाते हो या खुला आप दूध लेने जाते हो तो उसमें आपको कोई जीएसटी नहीं देना पड़ता, क्योंकि वो खुला प्रोडक्ट है और खुला प्रोडक्ट आप कोई भी लेने जाइए वो सब जीरो स्लैब में आता है। और क्या आप बता सकते हो अभी कुछ टाइम पहले भारत सरकार ने कपड़े पर कितना प्रतिशत जीएसटी एप्लीकेबल कर दिया है? तो कपड़े पे पहले पाँच परसेंट जीएसटी लगता था, अभी छह महीने पहले ही भारत सरकार ने इसको बढ़ाकर बारह परसेंट कर दिया है। अभी हाल ही में वोडाफोन के सीईओ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो इनका नाम है मार्गरीटा डेला वेले। क्या नाम है? मार्गरीटा डेला वेले। ये वोडाफोन में 2001 से हैं और इससे पहले ये एक कंपनी में थी जिसका नाम है ओमनीटेल। तो ओमनीटेल जो है ये बहुत ही बेसिक कंपनी थी, स्टार्टअप था जब इसकी शुरुआत हुई थी, तो तब से ये ओमनीटेल में थी। फिर 2001 में वोडाफोन ने ओमनीटेल को खरीद लिया, तब से ये वोडाफोन में आ गई और अब जाकर एक लंबे करियर के बाद ये वोडाफोन में सीईओ के रूप में कार्यरत हुई हैं। अगला क्वेश्चन है, एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरपर्सन के रूप में अभी हाल ही में किसको अपॉइंट किया गया है? तो ये हैं अजीत मोहंती। तो अजीत कुमार मोहंती अब पदभार संभालेंगे एटॉमिक एनर्जी कमीशन का। और मोहंती साहब एटॉमिक एनर्जी कमीशन के साथ साथ डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में सेक्रेटरी के रूप में भी कार्यरत है। ये सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं। इसके अलावा ये भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में डायरेक्टर की भूमिका भी निभा चुके हैं। अब ये 10 अक्टूबर 2025 तक इस पोस्ट पर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी हाल ही में रशिया के इयान नेपोमेंचीची को हराकर वर्ल्ड चेस चैंपियनशिप का सत्रहवां सत्र अपने नाम किसने कर लिया है? तो वर्ल्ड चेस चैंपियन का सेवनटीन्थ एडिशन इस बार जीता है डिंग लायरन ने। किसने? डिंग लायरन। और डिंग लायरन कौन है? ये चाइनीज चेस प्लेयर है, तीस वर्षीय है। इन्होंने इयान नेपोमचीची को हराया। और इन्होंने कितने से इस पूरे सेगमेंट में बढ़त बनाई है? तो ध्यान रखिएगा, इन्होंने छह एक से इसमें बढ़त बनाई थी। अगला क्वेश्चन है, पहले ऐसी भारतीय पुरुष युगल जोड़ी कौन सी बन गई है जिसने बैडमिंटन एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये है सात्विक सिराज और चिराग शेट्टी। ये वो भारतीय पुरुष युगल जोड़ी है जिसने पहली बार बैडमिंटन एशियन चैंपियनशिप में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। इसके पहले अगर बात करी जाए कि सबसे ऐसे सबसे पहले भारतीय कौन है जिन्होंने बैडमिंटन एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड जीता था, तो क्या आप बता सकते हो इनका नाम क्या है? चले मैं ही बताता हूं, दिनेश खन्ना।
दिनेश खन्ना। और इन्होंने 1965 में भारत के लिए गोल्ड जीता था तब। और इस बार जो बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप है, इसका आयोजन यूनाइटेड अरब अमीरात में हो रहा है। और कहाँ पर? इस जगह का नाम है Al Nasr club. Al Nasr club, ये वही क्लब है जिसमें इस टाइम पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो है। वर्ल्ड टूना डे कौन से दिन मनाया जाता है? तो हर साल वर्ल्ड टूना दिवस 2 मई को मनाया जाता है। टूना एक खास तरीके की मछली की प्रजाति है और पूरे विश्व में इस मछली का कंजम्पशन किया जाता है। इतना ही नहीं, क्योंकि मरीन पॉल्यूशन बहुत हो रहा है, जिसकी वजह से टूना मछलियों की तादाद भी कम हो रही है। और इतना ही नहीं, क्योंकि पॉल्यूशन ज़्यादा बढ़ रहा है और टूना मछली के अंदर भी वो पॉल्यूटेड टर्म जाते हैं और लोग इन्हें कंज्यूम करते हैं, तो लोगों के अंदर भी वो पॉल्यूशन जा रहा है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए साल 2017 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की तरफ से फैसला लिया गया था कि अब से हर साल 2 मई को टूना दिवस के रूप में मनाया जाएगा, ताकि लोगों में जागरूकता आए। तो 2017 से लेकर अभी तक इसको मनाया जा रहा है। अब ये इसका छठवां संस्करण था जो इस बार मनाया गया। अब मेरा आज का सवाल आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं कि जो जेआरडी टाटा हैं, इनको भारत रत्न से कौन से वर्ष में सम्मानित किया गया था? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। जीएसजीके का फाउंडेशन बैच चल रहा है आने वाले सीजीएल 2023 के लिए। उसके अलावा आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, पूरा एसएससी का कैलेंडर 2023 में पेपर से भरा पड़ा है, तो आप इस फाउंडेशन बैच को इस टाइम पर अवेल कर सकते हैं एग्जाम इंजन से। इस बैच की खास बात यह है कि इसको मैंने VOD recorded plus live classes form में भी लॉन्च किया है। इस बैच में आपको एक ही बार में history, polity, geography, science, economics की रिकॉर्डेड क्लासेस थ्योरी के फॉर्म में मिल जाएंगी और उसके अलावा क्वेश्चन वाली प्रैक्टिस मैं लाइव क्लासेस में करा रहा हूँ। साइंस की भी यहाँ पर लाइव क्लासेस ही चल रही हैं। पीडीएफ वगैरह सारी चीजें आपको एक ही बार में इसमें मिल जाती हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस, जो हमारे रिकॉर्डेड बैचेस हैं, इनके प्राइस परसों से बढ़ रहे हैं, तो आप 5 मई तक अवेल कर सकते हो इसी प्राइस पर हिस्ट्री का और पॉलिटी का रिकॉर्डेड बैच। डिफेंस एग्जाम के लिए आप मॉक टेस्ट सीरीज ले सकते हैं, इसमें इतने सारे टेस्ट हैं, सब आप चैप्टर वाइज भी दे सकते हो, फुल लेंथ भी दे सकते हो। यूपीएससी, ईपीएफओ अगर आप देने जा रहे हो तो उसके लिए भी टेस्ट सीरीज हमने लॉन्च कर दी है। इसके अलावा एसएससी और बैंक की पूरी टेस्ट सीरीज आपको सिर्फ 390 में मिल जा रही है, जिसमें 1840 ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है। इनको आप फुल लेंथ के फॉर्म में भी दे सकते हो, सब्जेक्ट वाइज भी, टॉपिक वाइज भी और एग्जाम वाइज भी, हर तरीके से आप कंपाइल कर सकते हो। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।